दोस्तों नमस्कार। महाराष्ट्र सरकार ने राज्य के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख के खिलाफ में जांच में सीबीआई के साथ में दोस्तों कुछ दस्तावेज साझा करने से इंकार किया है। बॉम्बे हाईकोर्ट ने इसी को लेकर दोस्तों आज बहुत सारे सवाल उठाए हैं महाराष्ट्र सरकार पर। अदालत ने कहा है कि जब तक दस्तावेजों को देखे बिना केंद्रीय जांच एजेंसी यानी कि दोस्तों सीबीआई ये कैसे तय कर सकती है कि पुलिस तबादलों और पोस्टिंग में कथित भ्रष्टाचार के आरोपों को लेकर उनके यानी कि अनिल देशमुख के साथ में कोई भी सांठगांठ थी या फिर नहीं। दोस्तों आपको बता दें कि राज्य सरकार ने पहले दावा किया था कि सीबीआई ने जो दस्तावेज मांगे हैं उनका देशमुख के खिलाफ भ्रष्टाचार की उसकी जांच से कोई भी लेना देना नहीं है। न्यायाधीश एस एस शिंदे और एन जे जामदार की खंडपीठ ने सीबीआई की ओर से दाखिल एक आवेदन पर सुनवाई की। इसमें सीबीआई ने दोस्तों दावा किया है कि राज्य सरकार दस्तावेज उपलब्ध कराने से इंकार कर रही है, वह देशमुख के खिलाफ जांच में सहयोग नहीं कर रही है। तो दोस्तों अनिल देशमुख के मामले में फिलहाल बॉम्बे हाईकोर्ट से एक ये बहुत ही बड़ी खबर निकलकर सामने आ रही है। आपको पता होगा कि इस मामले को लेकर जो उद्धव ठाकरे की सरकार है उन्होंने सुप्रीम कोर्ट का रुख किया था और सुप्रीम कोर्ट में कल उस मामले की सुनवाई हुई और सुप्रीम कोर्ट ने सीधे तौर पर लताड़ लगाते हुए यह कह दिया कि जो बॉम्बे हाईकोर्ट का 22 जुलाई का फैसला है उस पर वो अडिग हैं, यानी कि बॉम्बे हाईकोर्ट के फैसले को वो वहां पर दरअसल उस पर सुनवाई नहीं कर सकते। तो आज फिर से दोस्तों बॉम्बे हाईकोर्ट ने महाराष्ट्र सरकार को फटकार लगाते हुए यह कहा है कि आप ऐसे कैसे तय कर सकते हैं कि अनिल देशमुख का ट्रांसफर पोस्टिंग मामले में जो है कोई भी लेना देना नहीं है जब तक कि उस मामले की सीबीआई पूरी इन्वेस्टिगेशन नहीं कर लेती। दोस्तों जो ये ट्रांसफर और पोस्टिंग का मामला है इसे लेकर महाराष्ट्र की जो सरकार है दरअसल वो बहुत ही ज्यादा तिलमिलाई है। आखिरकार क्या वजह है कि महाराष्ट्र की सरकार को लोअर कोर्ट से लेकर के अपर कोर्ट तक हर जगह ये दलील देनी पड़ रही है कि अनिल देशमुख के खिलाफ में जो एफआईआर वो दर्ज की गई है उसमें से उन दो पैराग्राफ्स को रिमूव कर दिया जाए जिसमें दावा किया जा रहा है कि ट्रांसफर और पोस्टिंग मामले में बहुत सारे जो है गड़बड़ झाले किए गए हैं। और इस बात का जिक्र दोस्तों परमबीर सिंह ने भी किया था जब परमबीर सिंह का ट्रांसफर किया गया था। तो दोस्तों इस मामले में जो अनिल देशमुख के खिलाफ में एफआईआर दर्ज की गई थी उसे लेकर अब बॉम्बे हाईकोर्ट की तरफ से आज फिर से महाराष्ट्र सरकार से कहा गया है कि जितना जल्दी हो सके इन्वेस्टिगेटिव टीम है उसे तुरंत सारे के सारे डॉक्यूमेंट जो है सौंप दिए जाएं ताकि अनिल देशमुख की जो संलिप्तता है दरअसल ट्रांसफर और पोस्टिंग मामले में वो तय की जा सके। बहरहाल जो बॉम्बे हाईकोर्ट ने स्वतः संज्ञान लेते हुए महाराष्ट्र की सरकार को फटकार लगाया और ये जो बड़ा डेवलपमेंट निकलकर सामने आ रहा है कोर्ट से अनिल देशमुख के मामले में, इसे लेकर आप लोगों की क्या राय है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर लिख बताएं। इस वीडियो में इतना ही, जल्द मिलूंगा किसी दूसरे वीडियो के साथ में दूसरे अपडेट के साथ में। तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड पर बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नई वीडियो लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।